तो फाइनली पूरी दुनिया पर राज करने वाली एक इलेक्ट्रिक कॉप SUV कार हिंडे मोटर्स की तपसाने वाली हिंडे आयोनिक 5 जिसके नाम पर 10 से ज्यादा अवोर्ड अल्रेडी स्तामिर हो चुके 2020 पर ही इस कार को 3 तरह के वर्ड दे दिये तो गाईस ये कार काफी जिद्दा और कमार की और प्रीम्यम लगजरी काफी ज्यादा камal की कार है जिसके बारे में देटेल पर इस वीडियो omega cab दे तो काफी कमार की इस की बारे में टाइस से पर आने वाली इसकी पर इसकी DRLS तेरों मिल जाएगे, जिसमें आपकी headlets integrate कर दी गई है, और सकाइट में इसकी DRLS हैं, इसकी indicator का भी काम करती है, जिसके center आपको black clear की thin सी bumper मिलती है, जिसमें आपको इसकी front की camera देखनों को मिल जाएगे, और उपर की तरप himdai motors का logo, नीची की तरप आप से भी ल जिसमें आपको shape बिल्कुल अलाग होगी, साथ में flush door handle दी गई है, बिल्कुल range rover वाली fill इसका के side profile पर आएगी, काफी कमाल के sporty और dynamic लोग भी इसका के side profile को दी गई है, इसके साथ में अगर हम इसका के rear profile की तरप देखें, तो काफी कमाल के rectangular shape पर आने वाली, दो-दो LED telearms द आपको rear की camera देखने को मिल जाएगी, जिसके नीचे आप देखें, तो काफी कमाल की black color की bumper देखने को मिलती है, साथ में आपको silver color की cladding मिलती, जिसमें air outtech दी गया है, जो की aerodynamic को, हवा को बाहर निकालती है, वैसे तो इस car आपको किसी भी तरह का sunroof नहीं मिलता है, लेकि लेकिन आप इस car के roof से बाहर नहीं निकल पाएंगी, तो ये दो options मुलेंगे, जिसमें आपसे video अपने हिसाब से choose कर सकते है, dimensions की बात की जाए, तो 4635 mm की lane, 1890 mm की weight और 1605 mm की height दी गई, तो height को काफी कम रखा गिया था कि इस car को cop असो भी बनाया जाए, और साथ में 300 mm की wheelbase इस car की दी गई, तो guys, अपनी segment की सबसे लंबे wheelbase के साथ में ये car आईगी, तो आपको cabin space काफी जबर्जत वाला मिले काई, इसके साथ में 527 लेटर की bootless भी इस car पर देगे, तो guys, कुल मिलाकर आपको काफी ज़्यदा कमाल की, ये car externally होने वाली, इनकी exterior पर से काफी कमाल की साथ में इसकी spoiler है, वो भी aerodynamic spoiler दी गई, क्यों कि अल्रेडी ये car भी aerodynamic वाली car ही है, अगर हम इसका की interior की बात की जाए, तो काफी कमाल की premium soft touch cabin layout मिलेगी, पुरिता से dashboard, एक leather finishing के साथ में मिलेगी, जिसमें आपको सभी लोगों को बिलकुल किया कि EV6 की तरह 12.25 पिंच की developed panor आमें curve display देखरों को मिल जाएगी, जिसमें पहली है इसके advanced instrument cluster के लिए, और दूसरी 12.25 इंच की touch screen infotainment system के लिए, जिसमें GPS, blue link और 360 degree camera, reverse camera और सभी चीजे इसका के center वाले infotainment system पर supported है, साथ में multifunctional steering wheel दी गई है, devil zone AC दी गई है, साथ में 3 color के आपको इसकी interior मिल जाएगी और साथ में 6 तरीके से आप इसके seats को adjust कर सकते हैं, front ही नहीं, बलकि rear के seats को भी आप adjust कर सकते हैं, और slide कर सकते हैं, जो कि अपने segment की पहली चीज हो जाती है, और अपने segment की एक और चीज पहली है, क्योंकि इस car पर आपको sliding arm wrist भी दीख है, तो center की जो arm wrist है, वो इसको भी काफी ज़दा कमार की और मज़दार और मज़ा आएगा, साथ में इसकी seats भी काफी ज़दा premium और relax वाली seat है, तो काफी ज़दा comfortable और convenience के मामने में, ये इस car पर कोई भी कमी नहीं दी गई है, इसके साथ में आप सिम लोगों को इसकी जो bottom है, वो पूरितल से flat दी गई, तो इस केंपनी के 14 speakers दीगे, जो quality है, sound quality, वो काफी ज़दा जबरस्ट देने को मिल जाएगा, तो इंटेर के मामले में भी ये car काफी ज़दा जबरस्ट और काफी ज़दा कमाल की है, और सभी कमाल के advanced features इस car पर आप से लोगों को मिल जाएगे, और सबसे कमाल की बात है, इस car क पूरी दीके से eco-friendly बनाया गिया है, अल्रेडी एक electric कार है तो eco-friendly होगे, और साथ में इस car को बनाने वाली material और colors की जाने वाली colors को भी, natural चीजों से बनाया गिया और eco-friendly चीजों से बनाया गिया, जिसमें सामिल है corn, sugar can, flour और कभी काफी तरके के oil, और recycling, plastic वरगारा सामिल है इसके साथ मागर हम इस car के बात की जाए warranty के, तो guys इस car पर आपको 8 साल या फिर 1,60,000 km की warranty मिलेगी official Hyundai की motors की तब से, इस car के engines की बात की जाने की electric motor और battery की, तो यहाँ पर आपको 72.6 kWh की battery मिलती है, जिसमें आपको 481 km की range मिलती है और top speed 185 km परावार की, तो guys यहाँ पर 217 kWh की power मिलती है, और ऐसा इसलिए क्योंकि इसके all wheel drive को दो electric motor लगाएगे, front axle और rear axle पर, और इसके साथ में आपको 58 kWh की दूसरी battery pack भी मिलती है, जिसके थोड़ी सी कम price पर आएगी, जिसमें आपको 384 km की range मिलेगी, और all wheel drive पर 233 kWh की power, और rear wheel drive पर 170 kWh की power, और यहाँ पर आप सेब लोगों को जो maximum speed है, वो 185 km per hour की ही मिलेगी, और अगर चार्जिंग ही परात की जाए, तो 10% से लेकर 80% की चार्जिंग ही केवल 18 minute पर चार्ज कर देगी, और अगर आप इसको लेकर कहीं immediately जाना चाहते हैं, तो केवल 5 minute के चार्ज पर आप इसके 72.6 kWh की battery को लग 5 minute के चार्ज पर, इसके साथ मैं बात की जाए, इसके safety की जो सबसे ज़्यदा जरूरी है, तो guys यहाँ पर आपको 60 plus active safety feature मिल जाएंगी, जिसके साथ में ADAS level 2 मिल जाएगा, एडिन की autonomous driving assistance system, साथ में 360 degree camera, reverse camera, blind sport camera, और साथ में heads up display और भी काफी सारे कमाल की feature, इसके साथ में 7 error मिल जाती है, और काफी कमार के safety feature जो आप आप यहाँ पर देख सकते हैं, काफी रही की तरीकी के यहाँ पर आप से बलोगों को safety feature मिल जाएंगी, जिसके साथ में अगर आगे जा रही है, और आगे कोई बंदा है, तो guys automatically यह car brake लगा देगी, एगर आपकी car पीछे से निक सेट कर सकते हैं, और साथ में distance को भी सेट कर सकते हैं, जिसके कारण इस car की speed आपकी हिसाब से चलेगी, अगर आपके car के आगे, एक निश्चित दूरी पर कोई car होती, तो automatically आपकी car की speed धीमी हो जाएगी, और जिसे है प्लेन को change करते है, automatically आपकी speed उतनी ही पहुंच तो काफी कमाल के नए और कमाल के safety feature इस car पर दी गई है, तो कुछ मिला करें ये car अपने segment की काफी ज़्यदा जबजस्तावली car होने वाले है, तो कैसे लगी आप सिब लोगों को, Hyundai Motors की तपसे आने वाले Hyundai Ioniq 5 पिक बैटरियन कॉप electric SUV कार जो अपने segment की काफी आने वाले Hyundai Ioniq 5 पि, और definitely ये जो कारण, ये Kia Motors की Kia EB6 का competitor रेजिस तरीके से Hyundai Venue और Kia की Sonnet है, Hyundai की Crater और Kia Motors की Seltos, जियां उसी तरीके से Hyundai Ioniq 5 और Kia EB6 जो दोनी कार काफी जाल दिये इंडिया पर launch होने वाले है, तो दूस्तों इस वीडियो को लाइक और शेह करना, चेनल इतना ही था, इकने वीडियो के साथ वर्ट से मिलते हैं, तब तक लिए जाएं वन दे मात्रा.